कि दोस्तों आद में आपको जानवरों के ऐसे काना में दिखांगा जिसे देखकर आप यहां सब्सक्राइब कर लेकिन उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर पहले बार है तो प्लिस वीडियो का लाग करकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बैन लोटिफिकेशन और पसा दोस्तों घोरे पर घूमना किसको पसंद नहीं होगा लेकिन सबके नसी में घोरे के उबर बैटल घूमना नहीं लिखा है बलकि घोरे कि इलाद खाना लिखा है आप देखी सकते हो जिसे देखकर मैं तो यहीं कहूंगा दोस्तों दुनिया में बहुती ज्यादा कम बैक्ती होंगे जो टैगर से नहीं डड़ते होंगे लेकिन जड़ा एक बर इस वीडियो को देखो जहांपर एक टैगर इस भाई के पास जागर मस्ति कर रहा होता है लेकिन भाई को मस्ति करने का मूड नहीं होता तो फिर क्या था भाई ने टैगर को एक कंपटिस रख दी जिसके बाद टैगर ने भी यही कहा और जिससे देखकर मैं तो ऐसे हसा अब एक बार इस फोटोग्राफर को भी देखो जो जानवरों की फोटो लेने के लिए जानवरों को इधर उधर जोड़न रहा होता है और तभी इसके सामने जंगल का बाद राजा जाता है और तभी फोटोग्राफर सेर को देखता है तो देखो क्या होता है जिसके बाद तुम्हें यहीं कहूंगा दोस्तों अगर बात करें सबसे सरारती जानवरों की तो सबसे पहले नाम बंदर का ही आता है क्योंकि यह होते ही हैं इतने चुलबुले कि किसी को भी प्रसंद कर देते हैं अब आप यहां पर देखी सकते हैं कि यहां पर कुछ कच्छो आराम से बैठे होते हैं और तभी बंदर उन्हें एक एक करके पानी में गिराने लगता है लगता है कि कच्छों ने बंदर की बं एक बार इस वीडियो को भी देखो जहां पर एक बड़ा चुहा इस गोले में घुम रहा होता है और तब ही वह चुहा अपने एक बच्चे को भी गोले में घुमाने के लिए ले जाता है लेकिन वो चक्र खाकर नीचे गिर जाता है जिसके बाद तो और बच्च्वी की फट जाती है जिसे देखने माद में तो यहीं कहूँगा आजा आजा दोस्तों अगर चोट गल्ट जगा लगा तो बहुत ही ज़्याद दर्द होता है जैसे कि आप इस वीडियो में देखी सकते हो कि यहां पर भालू एक लोड की छड़ी समस्तियों कर रहा होता है जिसके बाद भालू सत्क्या हुआ आप खोजे देख सकते हो जिस देखने माद में तो यहीं कहूंगा अजा अजा दोस्तियों कि खत्तम गुद्बाई गया